मैंसे विशाल और आप सभी का स्वागत अपने YouTube चैनल पर तो मुझे काफी सामें से कमेंट्स आ रिती कि यार एक इसक्रू डाइवर मशिन बनाके दिखा दीए तो आज की वीडियो पर मैंने आपके जो कमेंट थी उसी को पर वीडियो बनाए आपके लिए एक छोटी इसक्र आपको सबसे पहले मिल जाएगी इस वीडियो इस पॉंसेट बाइ यूटी सोर्स अगर आप इलेक्रोनिक से लेटेट प्रोजेक्ट बनाते हो तो फ्रेंड्स आपके लिए ही ये वेबसाइट बनी हुई है आपको यहाँ पर सेंसर से लेकर सारी आईसी सारे में लिंक कर दे दूँगा जहां से आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पर जा सकते हो और इन सब चीजों को खरीच सकते हो तो फिर आप सबसे पहले यहां पर एक मोटर लेनी होगी और यह बारा ओट की डीसी गेर मोटर है जिसे देख सकतो इसमें पीचे की साइट में मोटर के और इसकी बोडी बनाने के लिए आपर में पीवीसी पाइप का यूज करूंगा देख सकतो आप और इसकी साइट जो है मेरे पास मोटर जो है उसको साइट का ही है जिस देख सकतो मोटर इसका अंदर बिल्कुल फिक्स आ चुकी है तोड़ी सी दीली है लेकिन चलेगी इ इसकी लंबा ही फ्रेंड्स आप अपने साब से ले सकतो इसमें बटन लगाना है और अपने साब से देख सकतो आपको कितना लंबी चाहिए इसके बाद फ्रेंड्स आपको एक प्लास्टिक का टुकड़ा लेना है जिससे देख सकतो अब हमारा जो पाइप है फ्रेंड्स इ कट करना है इसके नुक्षी लाग को ना जो है यह हमारा मिडल पॉइνे नहीं रहेसे सब्सक्राइब तो इस यूजहार पर या पर यूज सब तो अब हमारे प्र barr मारे जैसे सब्सक्राइब कर देंगे इसके पना कर देंगे इसके अंदर तो यह मैणे सब तो दो और होल इसके साइट में है तो यह जो होल हमें करने होंगे ताकि हम इसमें स्कूरू कर्ज देंगे तो मोटर हमारी यहां पर फिक्स हो जाएगी बिल्कुल तो दोनों स्कूरू को यहां पर हम कर्ज देंगे इस टैप से और इन्हों को अच्छे से करना है तो ईसे हम उसे हम टाइट कर देंगे किसी भी पेचिकस के दुवारा फिर हमारweet वार तो हिता है फिर हमारे स्क्रोड्राइवर लिए है आप सकते मूंदा ताकि हमारी मोडर लिए हमँ अब आपको क्या करना है जो हमार पाइप था उस पाइप के अंदर स्टैप से डालना है ताकि इसे हम हेंडिल बना सेगे अब इसे यहाँ पर हम सूपर गुलू के दुवारा चिपका देंगे आप गुलूगन का यूज मत करना फ्रेंड्स वह इतना मजबूते से नहीं चिप का लिजे इसका बात फ्रेंड में डीपी डीटी स्वीच का यूज करूँगा और फ्रेंड्स यह आपको इलेक्ट्रोनिक शोपर मिल जागा एज़ी दस या पंदर रूपे का मिल जाता और आपको कैसे पेचाननना इसको तो जैसे देख सकतो हूँ इसके पीची की साइट म बृष नहीं होता कि आपको पूरा जाना अ-ध्रींटी क सब्सक्राइब एक हैसे बेसे कर सकते तो अमले करते हैं अब हमारी मोटर के फ्रेंट के लेक्षतन कनेक्षन करना है लेफ्ट राइट को इसा भी कर सकते हैं जरूर नहीं आपको मैं कर रहा हूं से बस बीच में connection करना है अब आपको दो वायरोल लेफ्रेंस जो हम इनपूट देंगे इसके अंदर वो आपको क्या करना है आगे वाले दो पोल या पीछे वाले दो पोल कि इधर भी इनको कर देंगे तो यहां पर मैं hold कर लेथ हैं एक ऊपर की साइड में hold करूंगा एक नीचे की साइड में ताकि इसमें gap बन जाएगी और हमारा ज्यवड़े बटन है इसमें बाहर निकलने के लिए गए बन जाएग इसमें तो इसको यहां से के द्वारा बीच वाला पोश्चन क स्टैप से यह देख सकतो हो इसमें मैंने कट कर लिया है अब हमारा जो इसके अंदर आजाएगा और आपको ध्यान रखना इतनी डिया प्रक्निस में कि यह मूव हो सके अब फ्रेंड जब हमें इसके पीछी की साइड में सपोर्ट लगाना होगा क्योंकि अकर बटन को अपन हम दबाएंगे तो यह पीछी की साइड में मुव और सकता है शरक जाएगा और हमारा खराब हो सकता ही है तो इसके लिए आपर मैं एक प्लास्टिक का टुकडा कट करके पीछी की साइड में दबा दिया इस टैप से देख सकता है और यहापर मैं सूपर ग्लू से इसको चि चिपकाएंगे लेकिन आपको ध्यान रखना इस ग्लू को चिपकाते समय कि इस ग्लू के बून जो है इस स्विच के अंदर नहीं जानी चीए अगर चल जाएगी तो यह खराब हो जाएगा तो बिल्कुल ध्यान से इसको चिपका दीज़े आप टीक है मैंने चिपका दिये 10 रूपन का मिल जाएगा आपको नल फिटिंग की शोप पर और यह इसी साइच का लेना आपको जो हमारा पाइप है उसी साइच का अब इसके बीच में आपर एक होल करना होगा आपको तो यह जो होल इतना बड़ा करना कि हमारी चार्जिंग की पोइंट होता है बार जो एडप्टर होता है उसकी फीमेल वाली जेक में ले रहा हूं यह पर फीमेल जेक और यह फ्रेंट आपको पांच यह दस रूपन मिल जाएगा मेर पास नया नहीं था मैंने पूराना यूज कर रहा हूं किसी चीज में से निकाला कंपोनेंट्स मेंने तो आप नया भी ल लगाना है और जो हमार केप ता पीछ वाला उसके अंदर सेट करना है आपको तो इस टाप सेट कर दीजे पहले और उपर से दवा कर इसकी पींड निकाल लीजे नीचे से अब इसमें हम यहापर सूपर गूलू की एक दो बून डाल देंगे जिससे यह अच्छे से चिपक हमें इसे केप को लगा देंगे फिछे से यहां से देख सकते हो फ्रेंश मेरे लगा दिया है अब यह हमारा पूरा कम्प्लीट हो चुका है अब इससे वायर होते हैं उनको connect करने के लिए इसका यूज किया जाता है यह आप बोल दीजिए वहाँ जाकर वायर कनेक्टर चाहिए तो 10 या 20 रुपर मिल जाएगा आपो easily और friends यहाँ पर जो हमारी मोटर की शाप्त है इसके ऊपर हम एक screw को यहाँ पर लगा कर टाइट कर देंगे तो जितने भी beats होती है वह सारी इसके अंदर मिल जाएगी लगबाइस के अंदर 30 प्रकार की beats होती है और अगर आप कोई खरीदना तो मैं description link देदूँगा मैंने तो काफी समय पहले खरीदा था इसकी rate मुझे नहीं पता है friends तो आप description में link देख सकते हो वहाँ से या आप कहीं साम में आएगा यह तो इसे हम चला के देख लेंगे हम यह आपर टेस्ट करके दिखा देता हूं तो मैं बार आउट के battery से चला के दिखा रहा हूं और आप adapter से भी चला सकते हो ठीक है तो हम यह आपर इसका connection कर लेंगे देख सकते हो अब यह बटन जो दिख आपको इसे बी गुमेगा ठीक है इस टैप से तो यह connection के उपर है आपका उल्टा भी गुम सकता है जो से मैं बता रहा हूं उसका मेरे reverse में उल्टा भी गुम सकता है लेकिन बस आप connection जैसा करोगे उस हिसाब से घूमेगा तो अब मैं आपको यहाँ पर इससे टेस्ट करके दिखा देता लकडी का टुकड़ा है इसके अंदर में एक screw को कसके दिखा हूंगा ठीक है खाफी बड़ी साइच का screw यहाँ पर मैंने hole भी नहीं किया है इसके अंदर डारेक्ट में इसको कसके दिखा रहा हूं अगर hole कर देंगे तो वह easily हो जाएगा लेकिन यह friends direct आपको किसी लकडी मे इसको लगाएंगे और बटन को हम उल्टा दबाएंगे तो देख सकतो easily इसने निकाल दिया है यहाँ पर कोई जादा आपको pressure लगाने की जूरत नहीं पड़ी बस थोड़ा सा लगा दिए और बटन दबा दिखा दिखा देता हूं तो देख सकतो यहाँ पर भी hole नहीं किया इसके आगे गेर लगे हुए और जो फ्रेंट्स वो गेर क्या करते हैं इसके speed को कम कर देते हैं लेकिन इसका जो torque होता है इसके जो power होता है उसको बढ़ा देते है गेर का काम ही ही होता है speed को कम करना और ताकत को बढ़ाना यह फिर ताकत को कम करके speed को बढ़ाना ठीक है तो को ब्लेक कलर अगा उका काफी पावर्फुल होता है इसको भी इसने इसने यहाँ पर कश्ट इस टैप से हैं और इसको यहाँ पर खोल के जब बता देना वीडियो कर अच्छी लेकर लाइक कर देना शेर कर देना चैनल पर नवह तो सब्सक्राइब कर लेना बेल आपको तो बादा मत भूलना जिससे मेरी हर एक नवीडियो को नोटिस्टिशन आपको सबसे बहुत मिल जाएगी तो मिलते हैं कि वीडियो में जे हिं जे बारत बाहर बड़ी क्या हुआ